एक के बाद एक दो वरिष्ठ नेताओं के महत्वपूर्ण पदों से इस्तीफे के बाद कांग्रेस के भीतर हड़कंप मच गया है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता anand sharma ने himachal pradesh चुनाव के लिए कांग्रेस की संचालन समिति के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया तो पार्टी की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने राजीव शुक्ला को मामला सुलझाने की जिम्मेदारी दी है। हाल में गुलाम नबी आजाद ने अपनी नियुक्ति के कुछ ही घंटों बाद जम्मू कश्मीर कांग्रेस अभियान समिति के प्रमुख के पद से इस्तीफा दे दिया था। anand sharma ने इस्तीफे की जानकारी tweet करके दी। इस्तीफे के लिए उन्होंने पार्टी में उनके साथ किए जा रहे बर्ताव को कारण बताया। उन्होंने कहा कि निरंतर बहिष्कार और अपमान के कारण एक स्वाभिमानी होने के नाते उनके पास कोई विकल्प नहीं बचा था। anand sharma ने tweet में लिखा, मैंने भारी दिल के साथ हिमाचल चुनाव के लिए कांग्रेस के संचालन समिति की अध्यक्षता से इस्तीफा दे दिया है। ये दोहराते हुए कि मैं आजीवन कांग्रेसी हूं और अपने विश्वास पर कायम हूं। मेरे खून में दौड़ने वाली कांग्रेस की विचारधारा के लिए प्रतिबद्ध हूं, इस बारे में कोई संदेह न रहे। हालांकि निरंतर बहिष्कार और अपमान को देखते हुए एक स्वाभिमानी व्यक्ति के रूप में मेरे पास कोई विकल्प नहीं बचा था। anand sharma ने महत्वपूर्ण पद से इस्तीफे ऐसे वक्त में दिया है जब himachal pradesh में विधानसभा चुनाव एकदम करीब है। इसी साल नवंबर में हिमाचल में विधानसभा चुनाव होने हैं। anand sharma को मनाने गए कांग्रेस नेता राजीव शुक्ला ने कहा, anand sharma congress कार्य समिति के सदस्य और वरिष्ठ नेता हैं। वो राजनीतिक मामलों की समिति के सदस्य और राज्य चुनाव समिति के सदस्य हैं। हमारा दायित्व है कि उनसे मिलें, उनके साथ हमारे अच्छे संबंध हैं और वो पार्टी के लिए समर्पित हैं। anand sharma के इस्तीफे को लेकर राजीव शुक्ला ने कहा, ये एक आंतरिक मामला है और वो असंतुष्ट नहीं है। उन्होंने खुद कहा था कि वो पार्टी के लिए प्रचार करेंगे। राजीव शुक्ला ने कहा कि शर्मा पार्टी से नाराज नहीं है। कहा जा रहा है कि anand sharma ने एक पत्र के द्वारा सोनिया गांधी से कहा कि विधानसभा चुनाव के संबंध में रणनीति और योजना बनाने की किसी बैठक में उन्हें आमंत्रित नहीं किया गया और न ही उनसे परामर्श लिया गया। anand sharma himachal pradesh के कद्दावर नेताओं में से एक हैं। कांग्रेस अध्यक्ष को भेजे गए पत्र में उन्होंने लिखा कि उनके स्वाभिमान को ठेस पहुंची है क्योंकि उन्हें पार्टी की किसी भी बैठक के लिए परामर्श या आमंत्रित नहीं किया गया। गौर हो कि anand sharma वर्ष दो हज़ार नौ से अप्रैल दो हज़ार बाईस तक राज्यसभा सदस्य रहे। वो पार्टी में कई प्रमुख पदों पर रहे हैं। जी तेईस नेताओं के समूह में शामिल रहे नेता गुलाम नबी आजाद के जम्मू कश्मीर में अभियान समिति के अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद अब इस समूह के anand sharma ने भी त्यागपत्र दिया है। हालांकि वो प्रदेश में पार्टी उम्मीदवारों के लिए प्रचार करना जारी रखेंगे। गुलाम नबी आजाद और anand sharma जी तेईस समूह के प्रमुख नेता हैं, जो पार्टी नेतृत्व के फैसलों के आलोचक रहे हैं। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।